बिस्मिल्ला रह्मान रहीम असलाम अलेकूम वेलकम टू मैं चैनल हॉट फ्लेम आज हम बनाएंगे मटन की एक बहुत ही लाइट सी डिश मटन स्टिव तो चलिए मैं आपको इसमें दनने वाली चीजें पहले लिखवा देती हूं मैंने इसके लिए लिए है एक किलो मटन हड़ी के साथ इसके लिए लिए मैंने 4 अदद मीडियम साइस के प्यास और उनको स्लाइस में काट लिया एक बाउल इसमें जाएगा दही एक कप जाएगा इसमें कुगिंग आयल नमक इसके लिए लिया है मैंने 1 टी स्पून से थोड़ा सा ज्यादा आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें काली मिर्च का पाउडर 1 टी स्पून चिली फ्लेक्स जिनकों के दादरी मिर्चें भी कहते हैं मैंने 1 ञाफ टी स्पून आप इसको चाहें तो थोड़ा कम भी कर सकते हैं हाफ टी स्पून से जाएगा हल्दी पाउडर पीश साथ से आठ पीस इसमें जाएंगे आलो बुहारे ड्राय आलो बुहारे के वन टी स्पून इसमें जाएगा जीरा दो अदद मैंने लिए हैं कड़ी पता आठ से दस ले ले लें आप गोल लाल मर्चे दो जाएंगी इसमें मोटी इलाइचिया दो अदद इसमें जाएंगी दारचीनी के टुकड़े आठ से दस गोल काली मर्चे चार अदद लौंग लिए और उसके बाद जाएगा इसमें वन टेबल स्पून लहसन का पेस्ट और वन टेबल स्पून अद्रग का पेस्ट और साथ में पांच से छे सबस मर्चे तो चलिए इसको पकाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले ही हमने पैन लिया देख चार उसमें हम डालेंगे ओल एक कप डाल देंगे ओल उसमें डालेंगे प्यास और प्यास को हम थोड़ी देर के लिए फ्राइ कर लेंगे इनको ब्राउन नहीं करना बस इनको हम अच्छी तरह से सॉफ्ट कर लेंगे प्यास को हमने मीडियम हीट के उपर आच से दस मिनट के लिए फ्राइ किया उनको हमने ब्राउन नहीं करना, वो सॉफ्ट करना था, सॉफ्ट हो चुके हैं अब हम इसमें डालेंगे लेसन का पेस्ट और अद्रक का पेस्ट इन दोनों चीजों को डालने के बाद हलका सा हम इसको फ्राइ करेंगे और साथ ही इसमें एड़ कर देंगे गोश्ट गोश्ट को एड़ करके हम 10 मिनट तक गोश्ट को अच्छी तरह से भून लेंगे इसमें ऑईल में ताके इसका ब्लड और इसका जो पानी है वो इसमें जल जाए अच्छा सा इसको हम 10 मिनट तक भूनेंगे देखिए पांच मिनिट तक जब हमने इसको भून लिया इसके बाद हम इसमें एड़ कर देंगे नमक और कुटी हुई लाल मिर्च, जीरा, हल्दी पौउदर और ये चारो गरम मसाले, इलाइची, दार्चीनी, लॉंग और काली मिर्च साथ ही हम इसमें डाल देंगे आलो बुहारा भी और इन ती सारी चीज़ों को डालने के बाद इसको पांच से दस मिनिट के लिए अच्छी तरह से दुबारा भून लेंगे गोश्ट को हमने मजीद पांच मिनिट तक अच्छी तरह से भून लिया अब इसमें हम एड़ कर देंगे तकरीबन चार ग्लास पानी चार ग्लास पानी एड़ करने के बाद इसको हम कवर कर देंगे और इसके गलने तक इसको पकने देंगे अगर आप इसको कुकर करना चाहते हैं तो फिर आप इसमें दो ग्लास पानी डालेंगे और इसको तकरीबन दस से बारा मिंट के लिए कुकर करेंगे मटन बड़ा अच्छा सा गल गया है अब इसमें जो पानी है थोड़ा सा इसको अब हम भून कर ड्राइ करेंगे और साथ साथ इसमें हम एड़ कर देंगे एक बाउल यॉगर्ट का दही का जो हमने लिया था साथ इसमें जाएगा काली मिर्च का पाउडर कड़ी पता और ये साथ गोल मिर्चें भी हम इसमें डाल देंगे और अब हम इनको तकरीबन 5-10 मेंड तक अच्छी तरह से भून लेंगे इसका पानी ड्राइ होता जा रहा है यहां पर आपने जितनी ग्रेवी उसमें रखनी है उस स्टेज पर पहुंच कर आप इसका तुला बंद करेंगे हम इसको थोड़ा सा भी और ड्राइ करते हैं बहुत अच्छा सा भून गया है इसका ओइल भी उपर आ गया है और इतनी इतनी थोड़ी सी ग्रेवी हम इसमें रहने देंगे इस स्टेज पर हम इसमें एड़ करेंगे जो सबस मिर्चे हमने रखी थी इस तरह से बड़े बड़े साइज में एक इंच के टुकड़े काट कर इसमें एड़ कर देंगे और चुले को बंद करेंगे तो ये रेड़ी है मज़ेदार सा मटन स्ट्यू आप इस डिश को बनाएं अगर आपको पसंद आए तो डिश को लाइक करें और मेरी रेसिपीज मजीद चाहिए तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें अल्ला हाफिस